हलो फ्रेंड्स विश्यू वरी वरी हैपी नियू यार और 2022 में फर्स जैन्वरी है और आज हम वीडियो बना रहे हैं कट आफ के ऊपर और सबसे अच्छी बात यह है कि अभी तरह कोई नोटिफिकेशन ऐसा नहीं आया है जिससे हम ये इंडिकेट हो कि अभी कोई भी एक्जा आपको मिलती रहेंगी इसी के साथ मैं हमने अच्छी होप रखते हुए कट आफ के ऊपर वीडियो बनाया है इसको पूरा देखिएगा वीडियो को ठीक है और सब्सक्राइब लाइक शियर करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि शियरिंग इस केरिंग आपका एक शियर क की वज़य बनिये तो आपको भी कहीं न कहीं से खुशियां मिल ही जाएंगी ठीक है ओके चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्टेडी आइस और पीसी एस पे और यह जो वीडियो बनाया गया है इस वीडियो में परपस यह है कि केटिगरी वाइज और जो सेलेक्शन मतलब रहेगा ठीक है उसमें कट आफ क्या रहेंगी किस तरीके से अपका जो इस बार का एकस्पधेट रहेगा उसके वारे में मैंने वीडियो बनाया है ठीक है और क्या आपका मतलब इसकी ऊपर क्या ओपिनियन रहेगा आप कमेंड बॉक्स में जरूर बताईएगा आपको क्या लगता है आपने कुटते कोशन करेक्ट करें कितना प्रसें की उसमें टाइप करेंगे तो वह आपको मिल जाएगा वाकि मैं आपको दिखा देती हूँ डिटेल में आप चाहें तो वहाँ पे देख सकते हैं ठीक है मैं से जूम कर लेती हूँ यह आप देख सकते हैं कि यह जो कट आफ है वो 2020 का है ठीक है और वो जो के लगता है कि यहाँ पे लिखा हूँ ऐसा होगा वाट ऐसा नहीं है तो कट आफ जो है वो आप देख सकते हैं जैसे कि एकनोमिक्स में अगर देखें ठीक है मैं आपको एक आईडिया देती जा रही हूँ आप अन्रिजर्ट का जर्णल वाले देख लिए बाकी का तो उससे कमी होता है ठीक है तो आप यह देख लिजे ठीक है यह जो स्कोर है 62 है ठीक है अन्रिजर्ट कैटिगरी का 62 है ठीक है इसके बाद में आपका देखें अगर JRF के लिए तो इनका 70 है, यह subject है आपका economics, ठीक, इसके बाद आप slow करके देखेंगे, तो आप देख सकते हैं, इसमें देखिए EWS है, OBC है, SCST है, तो यह सारा कुछ देख सकते हैं, इसके बाद में हम चलते हैं political science पे, तो political science आप देख सक के लिए है, बाकी यहां पर देख सकते हैं, इसका 68% जो रहा है, वो किस के लिए है, वो JRF के लिए है, ठीक है, पहले वाला जो है, वो net के लिए, दूसरा वाला, JRF के लिए, यह political science का मैंने देखा दिया आपको, इसके बाद में आप, यह देखिए, मैं स्क्रॉल करते हैं, जो स्क्रॉल कर रही हूँ, आप चाहें, तो वीडियो को स्लो डाउन करके भी देख सकते हैं, यह political science का था, ठीक है, आप expect नहीं कर सकते हैं, लास्ट इयर जो था, लास्ट इयर, उससे, यानि कि 2019 से 2020 का कम है, ठीक है, तो obviously paper tough होते जा रहे हैं, आप शायद ध्यान से सुन र जा रहे हैं, जिसकी वज़े से जो cut off है, वो भी कम ही जाएगा, ठीक है, पैटन टफ होगा, जितना टफ होगा, उतना आपका cut off कम जाएगा, ठीक है, तो आप समझ रहे होंगे, मैं क्या कहना चाहरे हूँ, cut off कम ही जाएगा, because अपी जो pattern आया है, एनलेटिकल आया है, ठीक आप जरूर देखना धियान से, आपको काफी benefit होगा, और जो pattern चल रहा है, उसी के according होगा, पुराने वाले old pattern पर नहीं होगा, ठीक है, इसके अलावा, अभी जो paper pattern tough है, तो cut off 2020 वाले से क्या हो जाएगा, 2020 वाले से कम ही होगा, लेकिन 60% से कम हो जाएगा, ये हर subject के लिए possible नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आपका paper कैसा आया था, उसके level की according ही, pattern की according ही, cut off बनेगी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, नेक्स चलते है, पॉलिटिकल साइंस हो किया था, पॉलिटिकल साइंस के बाद में आप आएं, अगर तो देखते हैं, philosophy है यहाँ पे, तो philosophy में यहाँ पे जर्व के लिए 72 है, और यहाँ पे OBC का आप देख सकते हैं, इसी तरीके से, है न, SC का देख सकते हैं, यह है, OBC का उपर वाला है, ठीक, फिर SC, ST में इसे clear ही कर देती हूँ, आपको जादा इसी, यह है category wise, ठीक है, फिर यह PWD में है, यह यहाँ तक चल रहा है, फिर इसके बाद philosophy के बाद नीचे आते हैं, अगर हम, तो psychology subject है, जिनका होगा, वो देख सकते हैं, unreserved category में, यह देखिए, 54 था, 54.67 net के लिए, और जबकि, जो आपका JRF था, वो 60 पे हुआ है, 60.67 पे, ठीक है, और person भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखे हुए है, मैं पे कितने हुए, ओके, तो यह इस तरीके से है, psychology का मैंने आपको दिखाई दिया, इसमें category wise देखिए, EWS और यह PWT तक OBC हो गया, सी हो गया, और यह ST का हो गया, ठीक है, यह vary करेगा, देखिए, यहाँ पे 54 पे JRF हो रहा है, SC और ST में 52 पे हो रहा है, ठीक है, नेट जबकि 46 और 45 पे हो रहा है, OC में अकर हम देखिए, तो unreserved category के लिए कोई reservation नहीं है, तो 54 और 60 पे, 55 ही काऊंगी, मैं इसे 61 ही काऊंगी, अब आप देख लीजिए, यहाँ कहाँ आपको 35 और 40 परजेंट पे selection होने के लिए दिख रहा है, कहीं भी नहीं दिखेगा, ठीक है, बढ़ आपकी जो है, 61.33 यह है, नैट के लिए, और यह वाला जो है, 70 यह वाला है, आपका सोचलोजी के लिए, इसके बाद में सोचलोजी में आप कैटेगरी वाइस जा सकते हैं, EWS है, OBC, SC, ST, ठीक है, तो यह हो गए आपके, ठीक है, और यहाँ पे JRF आपका, अब देखिए, म पे है, ठीक है, EWS में देखिए, तो 55 है, और यहाँ पे 66 है, ओके, इसी तरह से PWD में, इसमें सोचलोजी में 48 है, और यहाँ 60 है, ठीक है, नेक्स देख लेते हैं, नेक्स सबजेक्ट, ठीक है, I hope कि आप लोगों को क्लियर दिख रहा होगा है, ना, हिस्ट्री का देखिए, तो अन्रिजर्ट केटेगरी का 54 है, आपका नेट है, असेस्टेंट प्रोफेसर के लिए, बाकि यहाँ 60 परसेंट, जो है, सीधे 60 परसेंट है, जे आरफ के लिए, ओके, इसके बाद में यह कैटेगरी वाइज रहा है, EWS का, और यह आपका OBC का, और यह SC का, फिर ST का है, और यह PWD का है, इसी तरीके से यहाँ पर देख लीजेगा, यह के सामनी लिखे हुएं, ओके, और चलते हैं, नेक्स सब्जेक्ट की तरफ, क्योंकि जल्दी लेना पड़ेगा, यह तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, है न, बट परपस अनली यह है, कि आपको एक मतल रहा है, और ST का 48 है, और यहाँ पर देख सकते हैं, 65, 60 and 54 पर ST का है, इसके बाद में आपका PWD का है, जो यहाँ में इनिशन नहीं है, एंत्रपोलोजी में, ठीक, इसके बाद में, नेक्स सब्जेक्ट आपका जो है, वो देख सकते हैं, आप एजुकेशन है, ठीक है, ओके, यह EWS के लिए है, OBC का है, SC का है, ST का है, इसी तरीके से यहाँ से continue का है, तो 63 इसका और यह सारा आप देख सकते हैं, PWD के लिए भी देख सकते हैं, नेक्स सब्जेक्ट की तरफ बढ़ते हैं, देखिए, अब आप अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बताइए का जरूरर अंसर करके, उसी एक आइडिया हो जागा, कि कि सब्जेक्ट का हाई जाने वाला है, ठीक, सोशल वर्क का देखिए, अगर हम तो अन्रिजर्ट के टिगरी का 64 है, यह 72 है, ठीक है, बाकी आप अधर के टिगरी के आप देख लीजेगा, इसके बाद में आपका डिफ है, आपका नेक्स सब्जेक्ट जो आएगा, वो होम साइंस आएगा, होम साइंस में आपका अन्रिजर्ट है, अन्रिजर्ट में 62 पर सेंट पे है, आपका नेट, असिस्टेंट प्रोफिसर का, और यह है जी आरफ सेवन्टी, ठीक है, कैटेगरी वाइस आप देख है, ठीक है, इसके बाद में, नेक्स सब्जेक्ट है, पबेट के साथ, अपका नेक्स वाला है, पॉपलेशन स्टेडीज, ठीक है, इसमें आपका 63 और 71 है, आई होब यह काफी कम स्टूइंट का होगा, नेक्स देख लेते हैं, म्यूजिक, म्यूजिक में भी अन्रिजर्व यह 62 और 70 है, इसमें भी आप केटेगरी वाइज अपने आप देख लीजिएगा, और नेक्स जो सब्जेक्ट आता है, वो है मैनेजमेंट, ठीक है, मैनेजमेंट का अन्रिजर्वट का 56 और जे आरेफ के लिए 64 है, ओके और इसमें केटेगरी वाइज मेनेजमेंट में अगर हम आते हैं, तो मैथली है, मैथली यह आपका अन्रिजर्वट का 68 परसेंट है, और यहाँ पे 78.67 जी आरेफ के लिए काफी हाई स्कूर है, एक्चुली जो सब्जेक्ट का पेपर पैटर्न होगा, और कट आफ जितना जादा जाएगा, उसके अकोर्डिंग ही होगा, आपका अन्रिजर्वट के लिए 58 है, ठीक है, और के लिए आप देख सकते हैं, यहाँ पे यह सब बेंगॉली का है, इसके बाद नेक्स्ट अगर हम चलते हैं, तो कंड़ा का है, जिसके की टेक्निकल इस्यू की विज़े से इसे आगे रिशिडूल किया गया था, इसका ने हो जाता है, आप देख लीजिएगा, इसके बाद मल्यालम है, मल्यालम का अन्रिजर्वट के टेक्री में देखे तो 54 एंड जे आरेफ का 60 है, नेक्स्ट आपका सब्जेक्ट आएगा ओडिया, ओडिया में आपका अन्रिजर्वट 56 है और जबकि यहाँ पे 62 है, ओकी और न तो संस्कृत का है, संस्कृत का 66 पे आपका नेट है और 74 का जे आरेफ है, ओकी इनकी परसेंटेस यहाँ पे हाई है, तामिल में देखें तो अन्रिजर्वट यह 50 पे है और 53 पे है, इसके पाद नेक्स्ट आपका सब्जेक्ट है तेलगू, तेलगू अन्रिजर्वट में आपका 54 है, एंड जी आरेफ 60.67 परसेंट पे है, ओर्दू आएगा तो आपका ओर्दू अन्रिजर्वट में 62 पे है और 68.67 में आपका जी आरेफ है, नेक्स्ट है अरेबिक, अरेबिक में अन्रिजर्वट पे 66 परसेंट है और जी आरेफ 74.67 परसेंटेस है, इसके बाद म में unreserved 68% है और jrf 75.33 है लिंग्विस्टिक का हो जाएगा दें चाइनीज चाइनीज यह 56 है दें जी आरफ नहीं है आमें बस आई तिंग जो में में हमने थे वो कवर कर लिये हैं जो में सब्जेक्ट साप लोगों के रहे होंगे बाकी में पूरा स्क्रॉल कर ले रही हूं जैसे कि अगर आपको देखना हो तो आप कर पाएंगे गुज्राती का 54 पर नैट है ठीक है और jrf 66 पर है ठीक इसके बाद में नेक्स्ट आपका है मराथी मराथी में आपका 52 पर मराथी देख लिए अन्रिजर्ट का 52 है और jrf आपका 62 है ठीक है नेट 52 पर है और jrf 62 पर है 62.67 पर नेक्स्ट आपका फ्रेंच है 61.67 पर परसंट पर नेक्स्ट आपका स्पैनिश हो गया कि आइटिंग अल्मुस्ट सारे ही हमने कवर कर दी है मैं आपको दिखाती जा रही हूं सब ठीक है कि एडल्ट एजुकेशन भी है इसके अंदर अरब कल्चर है और की इंडियन कल्चर है 54 58 परसंट पर जी आरेफ है लेबर वेलफियर है लेबर वेलफियर में अगर आप देखें तो लेबर वेलफियर काफी बच्चों का होगा यह देंग यह देख सकते हैं आप सौरी अन् आपको यह देख लिए बुद्धियर का है बाकी आप देख सकते हैं मास क्मूनिकेशन मास क्मूनिकेशन में दिखा देती हो आपको यह देख लीजिए कि इसके बाद में आपका परफॉर्मिंग आर्ट का है इसमें डान्स तो यह 62 हैं जादा स्ट्रेंट का तो नहीं होगा बाकी आप देख सकते हैं यह सारे हैं इसके अंदर आर्केलोजी के भी है 62 & 70 आपकी क्रिम्नोलॉजी क्रिम्नोलॉजी काफी सारे सब्जेक्ट हैं सभी सब्जेक्ट का तो नहीं बताने बता पाऊंगी मैं क्योंकि बहुत ज्यादा लेंदी हो जागा वीडियो मैं आपको इस तरीके से स्क्रॉल करके दिखा दे रहे हूं विज्वल आर्ट है वुमन सोचल मेडिसीन एंड यह है फॉरेंशिक साइस का 62.67 अ यह 68 ठीक है यह है बाकी नेक्स्ट है आपका फॉरेंशिक के बाद में पाली है 72.86 पर काफी हाई है कश्मीरी का है आपका 58.62 है नेक्स्ट आपका कॉंकनी है 4848 पर ही है कंप्यूटर साइंस का देख लेते हैं एक ब 53.33 है एक एलेक्ट्रोनिक साइंस है 52.57 पर है एंवार्मेंट इंड साइंस का देख लेते हैं आंदे ते 59.33 एंड 68 का है आई थिंग काफी दिखा दिये मैंने आपको ठीक है इंटरनेशनल एंडिया प्रकृत का है यूमन राइंस एंड दूटीज है बोडो का है संथाली ह योगा है आपका योगा का 61 & 70 है ठीक है फ्रेंट्स मैंने पूरे के पूरे आपके ये फिनिश कर दिये हैं और यह मानके चलिए कि जो 2021 का जो पेपर है वो पैटर्न पहले से ज्यादा तफ था ठीक है और है अभी तक के लिए तो जो कट आफ जाएगी उसमें आई थिंग क कुछ तो फर्क पड़ेगा बाकी ये मानके चलिए कि आपका जो जो भी परसेंटेश यहां पर दिख रहा है उससे 1% to 4% तक ही वेरियेशन आ सकते हैं उससे ज्यादा वेरियेशन आने के चांसे तो नहीं लगते क्योंकि स्टुडेंट्स ने उतनी ज्यादा पढ़ाई भी की थी जो लोग येरवाइस पढ़ रहे थे फ्रेंट्स उनकी अनलिटिकल कैपेसिटी भी काफी बढ़ गई होगी क्योंकि जो कंटिनियूस पढ़े थे उन लोगों ने पेपर अच्छा किया है ऐसा स्टुडेंट्स ने रिप्लाई किया है ठीक है ऐसे रिप्लाई आई है इस वीडियो को बनाने के मतलब ये है कि एक तो आप लोग नई नई नीज सुनके पैनिक ना हो ठीक है और दूसरा काफी सारी चीज़ें हो रही है बीच में तो उससे ज्यादा डिस्टब ना हो उसे अपने आपको ज्यादा डिस्टब ना करें ठीक है और अपनी श्टडि और अपनी स्टड़ी करते रहिए अपडेटेड रहिए और टेंशन बिल्कुल मत लीजिए होग करिये अच्छा होगा चीक है और इसी के साथ में आप लोग अच्छे से अपनी केर करें अपनी फैमिली की केर करें और एक बार फिर से आपको विशी वरी वरी हैपी नुए यर आपकी फैमिली को भी और आप हेल्थी रहें और एक अच्छे माइन के साथ में अच्छी से प्रोफेसर बने और आई होप आल यूज आ दूइंग वेल एंड प्लीज स्टे विए फैमिली कीप सेफ यू और यूर फैमिली और फॉर फ्रेंड्स शेयर करना मत भूलेगा क्य कि उसे जरूर देखना और शेयर करना विकल शेयरिंग इस केरिंग